नमस्कार, आपका स्वागत है। हमारे हिंदू धर्म में गौ माता का क्या स्थान है यह हमें बताने की आवश्यकता नहीं है। भविष्य पुराण में लिखा गया है कि गौ माता के शरीर में तैतीस कोटि देवी देवता वास करते हैं। गौ माता के मस्तक में ब्रह्मा, विष्णु और महेश का वास है और उनके सींगों में सारे तीर्थ समाये हुए हैं। गौ सेवा को सबसे उत्तम सेवा का दर्जा दिया जाता है। अगर पुराने समय की बात करें तो लोगों का जीवन ही गाय पर निर्भर करता था। दूध, दही, माखन, घी, गोबर, गोमूत्र, यहाँ तक कि ग्वालों और किसानों की आमदनी का एकमात्र जरिया ही गौ माता हुआ करती थी। एक बार की बात है, जब भगवान श्री कृष्ण छह वर्ष के हुए तब उन्होंने नंद बाबा से जिद की कि वे अब बछड़े नहीं, गैया चराने जाएंगे। तब नंद बाबा ने कहा कि जाओ पंडित जी से गौचारण का मुहूर्त निकलवाओ और फिर तुम गौचरण के लिए जा सकते हो। उसके बाद श्री कृष्ण पंडित जी के पास जाते हैं। पंडित जी ने सारी तिथियां देख ली और वे हैरानी में पड़ गए और उन्होंने नंद बाबा से कहा कि एक आज का ही मुहूर्त सबसे उत्तम है गौचारण के लिए। उस दिन कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि थी, तभी से इस दिन को गौ पूजन की प्रथा का आरंभ हुआ। और इतना ही नहीं, इसी दिन भगवान श्री कृष्ण ने सात दिन तक गोवर्धन पर्वत को उठाकर आठवें दिन इंद्रदेव का अभिमान भंग किया था। तब से कार्तिक मास की अष्टमी के दिन गौअष्टमी का पर्व बड़े उत्साह से और श्रद्धापूर्वक मनाया जाता है। इस दिन वृंदावन, ब्रिज, गोकुल, मथुरा, द्वारका जैसे शहरों में तो आनंद की लहर सी दिखाई देती है। पूरे भारतवर्ष में लगभग हर शहर में हिंदू बड़े श्रद्धा और भक्ति भाव से गौ माता की पूजा और सेवा करते हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि ऐसे कौन से उपाय हैं जो आप गोपाष्टमी के दिन कर सकते हैं, जिससे आपको सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी और आपके घर से क्लेश का नाश होगा। तो चलिए जान लेते हैं गोपाष्टमी के दिन आप क्या-क्या कर सकते हैं। सबसे पहली बात, गोपाष्टमी की सुबह स्नान आदि करने के पश्चात आपको सबसे पहले गौ माता का पूजन करना चाहिए। आपको बता दें कि गोपाष्टमी की पूजा विधि सुबह और शाम दोनों समय की जाती है। यदि सुबह को संभव ना हो पाए तो जब गौ माता चरने के पश्चात शाम को घर पर लौटती है तो आप उन्हें चंदन का तिलक लगाकर पुष्प से उनका स्वागत करें। गौ माता को इस दिन स्नान अवश्य कराए। यदि संभव ना हो तो थोड़ा जल छिड़क कर उन्हें साफ अवश्य करें। इससे गौ सेवा का पुण्य प्राप्त होता है। इस दिन गौ माता को भोजन अवश्य बनाए और घी लगी हुई रोटी गौ माता को खिलाने से आपके जितने भी बिगड़े काम होंगे वे अवश्य ही बनने लगेंगे। दूसरी बात, पूजन करने के पश्चात आपको करना यह है कि गौ माता के साथ आपको थोड़ी दूर तक जरूर चलना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि ऐसा करने से काल चक्र से मुक्ति होती है और पुण्य की प्राप्ति होती है। गौ माता के साथ कुछ कदम अवश्य चले और गौ माता की चरण धूल को अपने मस्तक पर लगाना ना भूले। इससे आपके जीवन में चल रही सभी प्रकार की परेशानियों का अवश्य ही अंत होगा।
तीसरी बात, पूजन विधि तब तक अधूरी मानी जाती है जब तक आप गौ माता की परिक्रमा नहीं करते। जी हाँ, सारा ब्रह्मांड, ब्रह्मा, विष्णु और महेश, सारे तीर्थ गौ माता में समाये हुए हैं। आप यदि सभी तीर्थों के समान फल प्राप्त करना चाहते हैं तो गौ माता की परिक्रमा करना ना भूलें और आपकी जो भी मनोकामना है आप परिक्रमा के समय अवश्य बोल सकते हैं। गौ माता जरूर आपकी हर मनोकामना पूर्ण करेंगी और आपके कार्यों में जो भी बाधाएं होंगी वे अवश्य ही नष्ट हो जाएंगी। अगर आपका लंबे समय से कोई कार्य ना बन रहा हो या अधिक परेशानी से आप गुजर रहे हैं तो इस दिन गौ माता के कान में धीरे से अपनी परेशानी बोल दीजिए, आपका अवश्य कल्याण होगा। चौथी बात, अब जो हम उपाय बताने जा रहे हैं वो एक अचूक उपाय है। जी हाँ, गौमूत्र। ऐसा माना जाता है गौमूत्र में गंगा जैसी पवित्रता होती है। गौमूत्र हर शुभ कार्य में, कर्मकांड में, यज्ञ में, पूजन में, शुभ मुहूर्त में अवश्य ही होता है। यदि आपके घर में आपको लगता है कि नकारात्मक शक्तियां हावी होती जा रही है, घर से क्लेश और बीमारियां जाने का नाम नहीं ले रही है, तो ये उपाय अवश्य आजमाएं। गोपाष्टमी के दिन गौशाला जाकर गौमूत्र अवश्य लेकर आए और घर में इसका छिड़काव करें। आप गौमूत्र से पोछा भी लगा सकते हैं। यदि आपके घर में कोई व्यक्ति बहुत बीमार रहता है तो उनके स्नान में आप गौमूत्र का प्रयोग कीजिए, उनकी सेहत अवश्य स्वस्थ होनी शुरू हो जाएगी। दूसरा उपाय, गोबर के उपले। जी हाँ, घर में सुख, प्रेम और सद्भावना लाने के लिए या फिर नकारात्मक शक्तियों को दूर करने के लिए गोबर के उपले कपूर के साथ शाम के वक्त जला ले और उसका धुआं सारे घर में फैलने दे। घर में जितनी नकारात्मक शक्तियां होंगी या किसी की बुरी नजर का कब्जा हो या फिर काला जादू हो, वो इस धुएं से नष्ट हो जाएगा। और इस उपाय के बारे में भविष्य पुराण में बताया गया है। अंत में आप सभी से एक नम्र विनती है कि आप गौ माता को केवल गोपाष्टमी के दिन ही नहीं, अन्य सभी दिनों में उतना ही प्यार, सम्मान और श्रद्धा दे और उन्हें साफ और स्वच्छ रखें। आप पर गौ माता अवश्य कृपा बरसाएंगी। उम्मीद है यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट में जय गौ माता, जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें। धन्यवाद।